पेच, आंदी और बारिश ने मुरादाबाद में तबाही मचा दी है तो वहीं आकाशिय बिजली के बें से किसान की मोत हो गई है किसान की मोत के बाद परवार में कहराव मचा हुआ है किस इस्तिती का गरीबार है वो गरीब परिवार साब केजी मजदूरी करते हैं किस से परिवार चलता हो नहीं है कुछ पुलिस या कुछ परशास्तिकारी वगर आये पता चला है कल चाहिए बहुत पुलिस परस्प्रेशन्य अभी आठीकारी आये थे देकर यह निए पता क्या इनके लिए चाफुछ तो बिदा करेंगा नहीं करेंगा तो पेजले पुली जाहिए ती संबल की जी मुरदावाज की बेना तेर भी परिवार है सरकारे की तब से साहता में पर नहीं चाहिए लिए निद्धू क्या नाम है आपका मेरा नाम योगिश योगिश है जो मौत हुई है उन वह कौन है तुम्हाई रिस्तेदार है वह हमारे ताउजी लगते हैं किस तरीके से उनकी मौत हो गए फर्ट खेट पर काम कर रहे थे यानि कि जब बादल का बादल आया तो वह अपना समान समयठ के समय इन रास्ते के किनारे से खेट में को रखने के लिए अचाना की बिजले गिरी तब आदसा यह बिजली उस समय गिरी जिस समय आंधी तुफान कर रहे थे यह अब आंधी तुफान आया था उसी समय बिजली थे फिर उनकी मौत हो आप लोगों को कैसा पता चला थे उसका हम जाते हैं जाते हैं तो रास्ते के किनारे खेते हैं उस चलते फिर क्याद में खरीत कर ले जाते हैं स्री भोजराज सिंग जो है वो एक किसान है हमारे यहां महमूद पुर माफी गाउं है मैना ठेट ठाना अंतरगत वो अपने खरबुजे की फसल जो है वहां देखने गए थे उसी समय आधी तूफान आया और बहुत तगड़े बिजली वहां पर गिरी और आकासी बिजली गि जो अनुमने सहायता है उसके लिए सभी तैयारियां कर ली गई है और आज दोपर तक ही उसको 24 घंटे के अंदर ये सहायता उपलब्द करा दी जाएगी